नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं Bhakti Vandana. मेरा आज का सब्जेक्ट है कि हस्तरेखा में प्रेम की रेखा कौन सी होती है, वह वैवाहिक रेखा कौन सी होती है जिससे हमको प्रेम प्राप्त होता है, वह एक सुंदर पत्नी प्राप्त होती है। मित्रों, आप लोग देख रहे होंगे कि सबसे कन्या जो सबसे छोटी वाली जो उंगली होती है, यहाँ पर जो रेखाएं होती हैं उसे हम एक विवाह रेखा व इसके साथ साथ में प्रेम रेखा भी कहते हैं, जो इसके नियर में हो, बिल्कुल होती है। इसके साथ साथ में ये जो हस्तरेखा है, यहाँ पर कहीं ना कहीं जो सीधा ऐसे डंडा जो खिंचा हुआ होता है, जो हमारी मस्तक रेखा से, मच्छ रेखा से ऊपर है, अगर यहाँ शुक्र का आकार बड़ा होता है तो वह व्यक्ति भी प्रेम में पड़ा हुआ होता है। प्रेम में वो व्यक्ति पागल होगा जिसकी हस्तरेखा में कहीं ना कहीं शुक्र बलवान होता है। जिस व्यक्ति का शुक्र और शुक्र पर्वत प्रबल होता है, वही व्यक्ति प्रेम में पड़ा हुआ होता है। इसके साथ साथ में केवल उसे प्रेम ही नहीं मिलता है, उसके जीवन में लक्ष्मी की अपार कृपा उसको प्राप्त होती है। अनेकों वस्त्र, धन धान्य एवं सुख की प्राप्ति उस व्यक्ति को होती है। शुक्र का मतलब है सुख का साधन। शुक्र का मतलब है सुख साधन जीवन की व्यापनता में हमें प्राप्त जो होते हैं, जीवन में जिनकी हम कामना करते हैं, जिनकी हम इच्छा करते हैं। अगर आपकी जन्म पत्रिका में शुक्र की स्थिति बड़ी प्रबल है तो कहीं ना कहीं सुख साधन तो आपको ऑटोमेटिक मिल ही जाएंगे। अगर आपकी हस्तरेखा में शुक्र कहीं ना कहीं कमजोर है तो निश्चित आपके जीवन से सुख गायब होगा व दुख आपको प्राप्त होते हैं। इसीलिए अपने शुक्र को प्रबल करने के लिए शुक्र से संबंधित उपाय मैं आप लोगों को बताऊंगा। जो व्यक्ति ब्रह्म मुहूर्त में लक्ष्मी जी की उपासना करता है, वह इसके साथ साथ में सफ़ेद वस्तुओं का प्रयोग अपने जीवन में करता है, या सरल समाधान बता देता हूं। मोंगरा एक पुष्प होता है, उसका इत्र आता है जो सहजता से हमको प्राप्त होता है। अगर हमको उसे प्रातः काल में उस इत्र को अपने शरीर पर लगाएं तो कहीं ना कहीं शुक्र से समस्या जनित समस्याएं भी में हम सफल हो जाते हैं और वो सब सुख साधन हमको मिल जाते हैं। इसीलिए जैसे हम देखते हैं कि बहुत सारे सेंट हम परफ्यूम यूज करते हैं, ऐसे सेंट और परफ्यूम जिनमें कैल्शियम मिला होता है। इसीलिए पुष्पों से बने हुए, जैसे मैंने बताया मोंगरा का जो इत्र होता है उसे लगाने से, सफ़ेद पुष्पों का इत्र लगाने से कहीं ना कहीं शरीर की स्थिति में बदलाव आता है और उसको सुख साधन वह वो अपने प्रेम में सफल हो जाता है। नमस्कार।